पूरे उत्तर प्रदेश में यूपी बोर्ड की परीक्षाएँ 18 फरवरी से जारी हैं। मुरादाबाद में 102 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। शनिवार को उत्तर प्रदेश सरकार में माध्यमिक शिक्षा मंत्री गुलाबो देवी पहुँची, जहाँ पर उन्होंने मुरादाबाद के कई परीक्षा केंद्रों का निरीक्षण किया, विद्यार्थियों से बातचीत की और साथ ही जिला विद्यालय निरीक्षक का बनाए गए कंट्रोल रूम का भी निरीक्षण किया। साथ ही पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा है कि पूरे प्रदेश में नकल विहीन परीक्षाएँ संपन्न कराई जा रही हैं। किसी जिले में अनेक समस्याएँ आई हैं, उन पर कार्रवाई भी की जा रही है।
माध्यमिक शिक्षा राज्य मंत्री गुलाब देवी आज अचानक बोर्ड परीक्षाओं का निरीक्षण करने मुरादाबाद पहुँची। औचक निरीक्षण के दौरान उन्होंने जनपद के दर्जन भर विद्यालयों में पहुंचकर यूपी बोर्ड परीक्षा को लेकर जिले के परीक्षा केंद्रों का निरीक्षण किया। सर्वप्रथम मंत्री गुलाबो देवी मुरादाबाद के लाइन पार स्थित राजकीय कन्या इंटर कॉलेज पहुँची, जहाँ पर विद्यालय में परीक्षा दे रहे विद्यार्थियों से बातचीत की और सभी व्यवस्थाओं को देखा। विद्यालय की प्रधानाचार्य से बातचीत की और सीसीटीवी कैमरे के कंट्रोल रूम को भी देखा गया। मंत्री गुलाबो देवी का कहना था कि बच्चों को किसी प्रकार की कोई समस्या परीक्षा देते समय नहीं होनी चाहिए। विद्यालय में परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों की संख्या पूछने के साथ मंत्री गुलाबो देवी ने जिला विद्यालय निरीक्षक प्रदीप कुमार द्विवेदी सहित कहा कि परीक्षाएँ संपन्न होने तक सभी व्यवस्थाएँ दुरुस्त केंद्र पर रहनी चाहिए, किसी प्रकार की कोई समस्या न उत्पन्न हो। राजकीय कन्या इंटर कॉलेज से निरीक्षण करने के बाद माध्यमिक शिक्षा मंत्री गुलाबो देवी मुरादाबाद शहर के सिविल लाइन स्थित महाराजा अग्रसेन इंटर कॉलेज पहुँची, जहाँ पर परीक्षा दे रहे विद्यार्थियों से बातचीत की और कहा कि परीक्षा देते समय आपको कोई समस्या तो नहीं हो रही है, जिस पर विद्यार्थी ने सहमति जताई कि परीक्षा केंद्र पर कोई समस्या नहीं है। मंत्री गुलाबो देवी का कहना था कि जहां परीक्षा केंद्र पर प्रकाश की व्यवस्था कम है तो वहां प्रकाश की व्यवस्था और बढ़ाई जाए। बच्चों के पीने के पानी की व्यवस्था भी दुरुस्त होनी चाहिए, जिस पर महाराजा अग्रसेन इंटर कॉलेज के प्रधानाचार्य का कहना था कि यहाँ सभी व्यवस्थाएं पहले से ही दुरुस्त हैं। महाराजा अग्रसेन इंटर कॉलेज से निरीक्षण संपन्न होने के बाद मंत्री गुलाबो देवी जनपद के जिला विद्यालय निरीक्षक कार्यालय पर बने कंट्रोल रूम के हालचाल जानने के लिए सीसीटीवी कैमरे की स्क्रीन को देखा, जहां पर मौजूद सभी अधिकारी व कर्मचारियों द्वारा बताया गया कि यहां सभी 102 परीक्षा केंद्रों पर सीसीटीवी कैमरे की निगाह से परीक्षाएँ देखी जा सकती हैं। मंत्री गुलाबो देवी ने कई विद्यालयों के नाम बताकर उनका हालचाल स्क्रीन पर जाना। जिला विद्यालय निरीक्षक प्रदीप कुमार द्विवेदी ने बताया कि मुरादाबाद के 102 परीक्षा केंद्रों पर लगे सीसीटीवी कैमरे की मॉनिटरिंग यहां से की जा रही है। सुबह और शाम की पाली में कर्मचारी और अधिकारी अपनी निगरानी में व्यवस्थाएँ दुरुस्त हैं या नहीं, इन पर निगाह रख रहे हैं। साथ ही उन्होंने परीक्षा केंद्रों के व्यवस्थापक को सख्त निर्देश भी दिए। विद्यालय के गेट पर ही परीक्षार्थियों की गहनता से जाँच करने के उपरांत ही परीक्षा कक्ष में प्रवेश की अनुमति दें। माध्यमिक शिक्षा राज्य मंत्री ने विद्यार्थियों के प्रिंसिपल को निर्देशित करते हुए कहा कि जिस विषय का पेपर हो उसी को खोला जाएगा। इस दौरान किसी भी प्रकार की लापरवाही न हो। यदि इसके बाद भी पेपर विद्यालय से बाहर गया या व्हाट्सएप पर वायरल हुआ तो संबंधित के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर तत्काल विधिक कार्यवाही की जाएगी। गुलाबो देवी ने दर्जनों संवेदनशील, अति संवेदनशील परीक्षा केंद्रों का निरीक्षण किया। राज्य मंत्री ने परीक्षा केंद्रों के रूम में निरीक्षण कर सीसीटीवी कैमरा व साउंड रिकॉर्ड चालू है या नहीं, इसकी भी जानकारी ली।
कहीं कोई चीज़ नहीं मिली है, सब शांति से पेपर चल रहे हैं, कोई परेशानी नहीं है। ना हमारे बच्चे तनाव में हैं, ना हमारे शिक्षक तनाव में हैं। और सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं, कोई परेशानी है ही नहीं कहीं पर भी पूरे प्रदेश में। मैं इस संबंध में ये कहना चाहूँगी आपसे कि पहले जो ठेकेदारी पे नकल होती थी, बोल बोल के नकल कराई जाती थी, उस पर प्रतिबंध लगाने के लिए सारी व्यवस्थाएँ की गई हैं, जिसमें कहीं कहीं कोई आपको ये सुनने में आ रहा है और वो इसीलिए सुनने में आ रहा है कि सारी व्यवस्थाएँ हमारी ठीक है और वो लोग पकड़ में आ रहे हैं, जो लोग कहीं गड़बड़ कर रहे हैं। आपको पता है कि पहले मैंने अभी बताया आपको ठेकेदारी पे नकल चलती थी। आज जब उनको बच्चों को ये पता लग गया कि अब ये नकल नहीं होगी, तो कितने बच्चे ऐसे हैं कि जो पेपर ही देने नहीं आ रहे जब उनको ये पता लग गया है कि नकल नहीं कर पाएँगे। और जो योग्य बच्चे हैं, मेहनती बच्चे हैं, वही बच्चे पेपर दे रहे हैं और उनका रिजल्ट भी बढ़िया रहेगा और वही आगे चल के इस भविष्य की बागडोर के लिए अपने हाथ में लेंगे।
जो डिस्टर्ब करने की कोशिश कर रहे हैं उनके खिलाफ सरकार एक्शन ले।
पूरी कार्रवाई। अभी पिछले दिनों गैंगस्टर तक लगा हुआ है मऊ में और गाजीपुर में, जहाँ ये इस तरह की बात सामने आई है तो वहाँ गैंगस्टर तक जिलाधिकारी ने लगाया है, तो कार्रवाई की जा रही है, तत्काल की जा रही है, प्रभावी कार्रवाई की जा रही है।
जैसे मैम सीसीटीवी कैमरे में परीक्षाएँ हो रही हैं तो ये पठन पाठन में भी ये चीज़ जारी रहेगी ऐसी?
हाँ, नहीं वो तो रहेगी, वो तो हर जगह निरीक्षण के तहत ही रहेगी सब चीज़ें।